नमस्कार दोस्तों ये कैसा हाथ है पर ये इस हाथ के बारे में जानकारी देने के पहले मैं थोड़ी सी जानकारी दे दूँ मैं साथ और आठ तारीक को दिल्ली आ रहा हूँ लगबग आधे अपोइंट्मेंट फुल हो चुके आधे बचे है जिस व्यक्ति को परसनल कंसल्ट चाहिए वो क्रप्या वाट्सअप नमबर पर संपर्क करें अब इस हाथ को मैं अगर देखूं तो इश्वर ने इनको बहुत अच्छी साइन दिये बहुत अच्छा वॉल्यूम होना चाहिए था इतनी भी बड़ी नहीं है पर सन लाइन पर ये पतली सी फिश्टाइन है प क्या जिनके हाथ में फिश्टाइन होती है उनको तकलिप होती है तो उनको मैंने लिखा था नई सर सारे लोगों को तकलिप नहीं होती हमारे पास वो लोग ही आते जिनको तकलिप होती है बाकी ऐसे कई लोग देखे है मैंने जीवन में जिनके हाथ में अच्छी अच्छी होती और उनको कोई तकलिब नहीं होती वो कभी हमारे संपर्क में नहीं आता हां हम उनके द्वारा आ गए हो हमारे रिसर्च के हिसाब से कि आपका हाथ दीजिए और फोटो ले लिया बात अलग है पर वो किसी पामिश्टिया एस्ट्रो लॉजर के पास नहीं जाते पर जिस व्यक्ति के हाथ में फिश्टायन होती है और कहीं न कहीं गरबड होती है तो हमारे जैसे लोगों के संपर्क में आते हैं यह सच्चा ही है तो इसका मतलब यह नहीं कि व्यक्ति के हाथ में फिश्टायन होती है उसे तकलिब होती है मैंने ऐसे ऐसे हाथ भी देखे जिनके कोई तकलिफ नहीं होती अब इस हाथ में देखे इनके जीवन में जरूरी नहीं कि आज ये तकलिफ है तो जीवन बर ये तकलिफ में उठाने वाले इनके जीवन में एक नया व्योसाय चालू होगा, जो इनको काफी अच्छी बरकत देगा और जो पुराना व्योसाय है, वो भी एक सर्टन एज के बाद इनको बरकत जीवन में देने वाला है ये सारी वस्तुवों को हम एक बाएक देखेंगे जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी धन्योशाकार या सीधी रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपुचनिटी आती है उसे ग्रेब करके आगे बढ़ता है ये चोड़ा ही पराम पाम भी है और साथ में रेक्टेंगल भी है तो व्यक्ति सेल्स और मार्केटिंग में एक्सपर्ट होता है और चोड़ा ही होती है तो व्यक्ति महनती भी उतना होता है फर्स फैलेंज तो दिख नहीं रहा है नुकिला है या नहीं पर सेकेंड फैलेंज बहुत ज़्यादा अच्छा है तो लॉजिक के साथ तत्यों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे पर इतना मांसल नहीं है तो कहीं न कहीं कॉंप्रोमाइजिंग नेचर भी होता है वेक्ट लोगी संख्या जाता रहती है और फास्ट नीने लेते हैं सुरी के उंगली बढ़ी है कैसा भी जीवन चलता हो उच नीच कैसी भी हो जीवन का आनंद जरूर लेते वो जरा भी छुटते नहीं इनसे छुटता नहीं और हिमती सभा होता है जेब में पचास अजार और पचा सब्सक्राइब होता है क्योंकि इनके हाथ में एक मनी ट्रैंगल भी है तो मनी मैंनेजमेंट में तो काफी एक्सपर्ट होंगे हाँ नो डाउट धन रेखा अच्छी नहीं है तो एक्सपर्ट लेवल ज्यादा रहेगा उसमें कोई दोर आए नहीं मैं सारी धन रेखा को बहुत अच्छी तरह से रिड करूँगा इनकी और इनके जीवन में क्या-क्या कब बतलाओ आएगा वो सारा मैं इनको बताऊँगा हाँ इनका जो जूपिटर माउंट है वो काफी टिल्टेड है मैं इस पर आऊँगा जब जूपिटर माउंट पर इसका क्या मतलब होता है हो सकता है इनोंने पामिष्टी चैनल मेरे वीडियो ना देखे हो क्योंकि ये किसी और व्यक्ति जो मेरे संपर्क में है उनके द्वारा ये मेरे संपर्क में आए है बुद्परवत पर भहुत सारी खड़ी लाइन है और ये इंडिकेट करती है सारी बड़ी लाइन है बुड़ापे में अच्छी खासी सम्रुद्धी इनके जीवन में रहेगी और ज्यादा लाइन होती है ये बिजनेस सेंस देती है प्लस बुद्परवत भी उठायो तो ये सब भी बुद्परवत यहां से उभारो तो व्यक्ति को नाम के प्रती जादा जिक्यासा होती है छोटा भी काम करें तो ऐसा इनके मन में लगता है कि मेरा नाम होना चाहिए ये इनके मन में भावना रहती है अब इतना यहां पर यस्टायन तो इतनी खुल कर नहीं दिख र पड़े ऐसी कंडिशन होती है मैं ने तो एक बार इनको कह दिया था कि यह निकाल नहीं पाऊगे पर इनके द्वारा इतना अच्छा फोटोग्राफ आया कि उसमें अच्छी तरह से दिख गई ये देखिए ये एक आपको सनलाइन दिख रही होगी और इसके पास से ही एक छोटी सी लाइन यहां से निकली और ऐसे गुमाव ले ली और इसके द्वारा ये पतली सी फिश्चायन बनी ये तो थोड़ी सी मोटी बन गई मेरे से इससे भी पतली और सनलाइन पर आल्वेज व्यक्ति को जादा धन की समरुद्धी देती है इनकी जब धन्रे का सुद्रेगी उस समय ये अच्छा खासा पैसा कमाएंगे हाँ इतनी बड़ी साइज तो नहीं है है 6 mm के आसपास की पर इसमें भी बहुत ताकत है बहुत जादा ताकत है इन्होंने दो-चार साल जो टर्न ओवर किया वो भी मुझे पता है और जब धन रिका इनकी सुद्रेगी तो ये उससे भी कई गुना जादा टर्न ओवर वाले व्यक्ति बनेंगे उस पर भी हम आएंगे तो ये एक प्लस पॉइंट है इनके हाथ में बाकी कहीं पर भी कोई दूसरी साइन मुझे इनके हाथ में नजर नहीं आ रही है किवल यहां पर एक छोटी सी नजर आ रही है बस ये भी काफी छोटी है बाकी कहीं पर भी कोई साइन नजर नहीं आ रह एक समय मुझे आभास उवा था हुआ यह है कि यह यह इताब है एक समय मुझे अबहर करें बहर के यह नहीं में कि यहां पर बहुत ़ाइन गुपन अब यह यह ले लिए यह भी बनती है दो पकource ज Pixel्गिश Oxlano में भींग नगर की उपढ़ए अरब तो worry यह परवत अगर थोड़ा सा भी उभार हो तो व्यक्ति को सुबह उठने में अच्छा नहीं लगता आनन नहीं आता यह इन में माइनस पॉइंट होता है और यह अगर शनी परवत थोड़ा सा भी खड़ा हो यहां पर तो व्यक्ति को इंट्रेस पे करना पड़ता है पर यहां पर कभी कभी हमसे भी गलती होती है देखने में हमें लगता है यहां पर गेरा खाई बनी हुई है और वो हकीकत में होती नहीं हाँ परसनल में कोई व्यक्ति आता है तो हाथ को सिधा रखकर हम देख सकते हैं पर फोटोग्राफी में बहुत बार हमसे गलतिया होती है एक बार म में hard work करना पड़ता है और interest पे करना पड़ता है जीवन बर हाँ बुड़ा पे में fat line है काफी सुन्दर है इनके तो बुड़ा पे में अच्छी उन्नती इनके हाथ में दिख रही है और ये एक line जुपिटर की और जारी है ये चार benefit देती है ससुराल पैसे वाला या साधी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है दे सकती है सरकारी लाप, political लाप और चौथा लाप जो भी कारे करें गए वो बड़े स्तरका करेंगे तो कई लोगों को चारो लाप मिलते किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाप प्राप्त होता है अब जुपिटर माउंट जिस वैक्ति का इस तरका हो तो उसके जीवन में कहीं न कहीं पारिवारिक समस्याए एक्स्रिम लेवल पर रहती है सांसारिक समस्याए भी रहती है पर सर में अगर जोर से लगाओ बच्पन में और ठोड़ा सा सरदर्द रहता हो तो सांसारिक यानि पती-पत्नी के बीच में जो समस्याए होती है उसमें छुटकारा मिलता है पर पारिवारिक समस्य है तो भरपूर रहती है, करोडो रुपया परिवार के लिए दे देंगे, अंत मैं सुनने मिलेगा, आपने हमारे लिए किया गया, ये तो आपका फर्स था, हाँ, एक दो लाइने चल रही है, ये मल्टिपल इंकम बीच-बीच में देती रहेगी इनको ये लाइने, सेवा भावी बनाएगी, धार्मिक बनाएगी, और पामिश्री एस्ट्रोलोजिक, इस तरह के मिश्री साइंस में भी इनका ध्यान जाएगा, और इसका ये उपाय चाहेंगे तो मैं दे दूंगा इनको, बागी कोई साइने इतनी स्पष्टता से, काफी फोट नहीं रहे है, हाँ, मंगल भी अच्छा है, अब जब मंगल अच्छा होता है, तो एक माइनस पॉइंट जरूर रहता है, चाहे कितने भी पड़े लिखे हो, कितने भी, अब शब्दों का प्रेवक करता ही है, टीनेज में और जवानी में भरपूर करता है, पर जैसे जैसे यह कम हो जाता है, दूसरा एडवान्टेज है, सारी रिक उर्जा भरपूर रहती है, इसे लोगों में, भरपूर, उसके सामने भारी मंगल भी ज़्यादा अच्छा है, इस तरह का भारी मंगल हो, तो व्यक्ति कहीं न कहीं, हिमती सभा होता है, और संकट के समय भी व्यक्त हम दूसरे फोटो में भी देखने की कोशिस करेंगे, अगर यह लाइन रही, और यह यहां से काट कर आगे बढ़ती होगी, 99% तो नहीं बढ़ रही है, दूसरे फोटोग्राफ में देखने की कोशिस करते हैं, इनके एक और फोटोग्राफ है, काट के आगे बढ़ रही है, यह लाइन दो तीन माइनस पॉइंट देती है, पिता की और से, भाई की और से, या जीजा की और से, कभी न कभी आर्थिक नुकसान का हमें सामना करना पड़ता है, या रेविन्यू डिपार्मेंट के जो आफिसर होते हैं, उनके द्वारा हमा हमारे जीवन में तकलीमा की है, दो मैसे कोई न कोई एक माइनस पॉइंट इस लाइन के कारण मिलता है, चंद परवत थोड़ा साथ टिल्ट है, तो नहीं कह सकते हैं, दबा हुआ है, कट है, तो ऐसे चंद परवत वाले थोड़े से बाते करने में ज्यादा रहते हैं, यह माइनस पॉइंट इन में रहता है, यहाँ पर एक क्रॉस साइन बनी हुई है, मैं इसका उपाय दे दूँगा, यह व्यक्ति को जीवन के प्रती हमेशा नीराशा भाव देती है, डर लगता है, आज मैं जहां पर हूँ, वहां से नीचे गिर गया, तो इस थाते की डर की फि प्राब नहीं है, तो अच्छे परचे सर होंगे, पानी अच्छा लगता होगा, दूद से बनी वस्तु है, अच्छी लगती होगी, निर्णे शक्ति अच्छी होती है, यह सारा लाप इस चंद्र परवत से मिलता है, दूसरा यहाँ पर एक मनी टैंगल भी बन रहा है, इस अच्छा खासा यह जमा कर लेंगे, अपने बाल बच्चों के लिए काफी अच्छा जमा कर लेंगी, और जीवंद्रे का इस तरह से घुमाव लेती है, यह पारिवार एक सोच वाले इंसान होते, कहीं बार भी गए तो दो-चार बार फोन करेंगे, और सहर में भी रहे तो अगर में आल चाल तो पूछेंगे और परिवार के प्रतिक वेक्ति से यह लोग संपर्क में रहते हैं, शुक्र परवत में कोई कमी नहीं है, चाहिए वैसा शुक्र परवत है, तो वैस्तित लाइफस्टाइल होगी इनकी, यह इस तरह का शुक्र परवत है इनका, अब इन की हिर्दे रेखा देखी, एक जब लाइन इस तरह की चलती है, तो कहीं न कहीं यह भरोसे लाइक इंसान भी होते हैं, यह भी इन में खासियत होती है, एक्सपेक्टेशन भी जादा होती है, पर बेसिक जो सभाव होता है, वो यहां से सनी परवत से निकलता है, सुबह उठ रहते हैं, और एक दो लाइन है नीचे जा रही है, कभी मित्रों को या सखे संबन्दों को पैसा देंगे, और वो पैसा वापस नहीं आएगा, और यह लाइन है माबाप के सेवा करने वालों के हाथ में होती है, और यह जो लाइन है, फ्लट लाइन है, व्यक्ति दुखी भ हो रही है, यह जब माइन लाइन अंदुनिमंगल से सुर्वात होती है, तो कही न कहीं व्यक्ति प्लानिंग भरपूर बनाता है, और ज्यादा दर प्लानिंग काज्यों पे रहतें, इंप्लिमेंट नहीं होतें, और यह चलते चलते, बैंड हो रही है, तो भारवालों के ल दूसरा कोई दोशारोपन है यह नहीं, काफी व्यवसित माइंड लाइन इनकी है, जीवन रेखा पर भी अगर देखे तो एज ओफ 32 तक तो यह बंधन योग था, यह 32 तक अगर इन्होंने कुछ भी काम किया होगा, परिवार को छोड़ कर, परिवार की जानकारी के बिना कही पर दस हजार भी रुपे लगाये होंगे, तो व्यक्ति को नुकसान, पूरा मुलधनी चला जाता है, हाँ, परिवार के साथ अगर यह व्यवसाय करते होंगे, तो कोई प्रॉबलम नहीं आती है, पर परिवार को बिना बताय कुछ भी काम किया होगा, तो लॉस जाता है, त 32 तक तो इनको बंधन योग था, हाँ, तब तक परिवार के लोगों का इन पर कंट्रोल भी अच्छा होता और इनको वो कंट्रोल अच्छा भी लगता है, यानि दोनों वाई से वर्षा चलता है, एक लाइन ने काटा, एज ओफ 35 के आसपास, तो अप्टु 41, छोटी छोट 33 में जो वर्तमान में एक राहू रेखा ने काटा, और यहाँ पर कोई न कोई 40 से लेकर 43 के बीच में बदलाव आया होगा, इनके जीवन में, या तो शेहर बदलाव गा, या घर बदलाव गा, या देश बदलाव गा, तो इनोंने देश तो बदला नहीं है, शेहर का मुझ 46 में बड़ी आसा ओफशूट है, और इसी पिरियड में 99 परसेंट एक फेट लाइन अलग से चल रही है, या तो कोई न कोई इनको अच्छा काम का जायेगा हाथ में, या कोई न कोई सफलता मिलेगी, या कोई प्रॉपर्टी खरी देंगे, 46 के आस पास, फिर 48 में एक राह रहा है, उसके बाद 58 में एक आफशूट है और निर एंडिरर की डेथ है, उसके बाद 65 में भी एक आफशूट है और निर एंडिरर की डेथ है, उसके बाद कोई राह रहा है, इस तरह की इनके हाथ में नहीं है, जो इनको परेशानी दे, अब इनकी धन रहा को हम समझने की को सिस करते हैं पहले जो में लाइन उस पर आते और जो सेकेंडरी लाइन ओपन हो रही है उस पर दूसरे फोटोग्राफ में जाएंगे यह देखिए इनकी धन रेखा में कोई दम नहीं है और इस्पेशली यहां से तो देखिए एज अफ 32 के बाद तो यहां तक कोई दम नही था और उसमें भी एक कट लगा होगा 38 के आसपास 32 से 38 तक फेट लाइन अच्छी नहीं थी यहां पर भी मैं यह नहीं कहूंगा कि अच्छी थी पर यह चार साल कहीं न कहीं तो भी इन्हों ने अच्छा ग्रोथ किया होगा बहुत अच्छा तो नहीं कहूंगा जो यह प्रियड में इनका turnover था 12 करोड के आसपास, 10 से 12 करोड साला न था, और इसके बाद ये वापस इनकी वर्तमान में धंद्रेखा बिगड़ी, और यहां से ये बिगड रही है, यहां तक, अब टू, यह एज होगी इनकी उस पिरियड में, 53 तक, 53 तक यह धंद्रेखा अच्छी नहीं है, जो में धंद्रेखा है, तो यहां तक इनको इतना ग्रोथ जीवन में नहीं आने वाला, जो यह डिजर करें, पर ऐसा नहीं है, और एक लाइन और इनको मिलेगी, जो एज आज 50 के आसपा से सुरू होगी, और वो केवल यहां पर डेड़ साल थोड़ा सा कमजोर रहेगा, और अब टू एंड तक यह ग्रोथ देगी, अब जो सेकेंडरी लाइन है, जो अलग से चालू हो रहे है, वो इस फोटोग्राफ में पर दिखा रहा हूं, जो इनको ग्रोथ कोई न कोई नया व्योसाय इनका चालू होगा, या जो व्योसाय करते होंगे उसमें बतलाव आएगा, और यह जो लाइन है, यह इनको ग्रोथ देगी, और यह लग बग 46 के आसपास से ही सुरूआत हो रही है, और मैंने यहां भी रिसर्च किया है, यह जो सेकेंडरी लाइ होती है, यह एक दो साल प्लस माइनस दिखाती है, यानि अगर 45 में दिखती है तो हो सकता 47 में कोई कामका चालू हो, 44 में दिखे तो हो सकता 46 में चालू हो, एक दो साल का वेरेशन आता है, पर यह धन रिखा इनको ग्रोथ देगी, क्योंकि यह काफी सुन्दर धन रिखा है और इस पर कोई ऐसा माइनस पॉइंट नहीं है हाँ केवल यहाँ पर यह दो साल 56 से लेकर 59 तक थोड़ा सा ग्रोध कम रहेगा पर इसके पहले इनकी और एक धन्रेखा डवलप हो रही है वो इनको अच्छा खासा ग्रोध देगी और यह पिरियड होगा लगबख इनकी एज का 51 के आस पास यह इनको फिर वापस ग्रोध देगी अब टू एंड तक मरने तक और साइट साइड में दूसरी लाइनें भी डवलप हो रही है जो एक्ष्ट्रा इंकम इनके हाथ में आती रहेगी पर जो मेंन लाइन है वो तो यहाँ तक जरा भी अच्छी नहीं है 53 तक इनको ग्रोध हाथ में नहीं आने वादा चैये वैसा पर सुपसा ही नहीं तो कहीं न कहीं कामकाच चलते रहेगा इनके जीवन में और इस धन रेखा पर एक कट लगेगा उम्र 61 के आसपास बाकि ऐसे मेजर कट नहीं है और यह लाइन ने अगर काटा होगा तो या तो यह घाटा गया होगा या यह जब लाइन निकलती या तो इन्वेस्मेंट शो करती है या घाटा शो करती है यह जब लगाने में थोड़ी सी तकलिफ होती है तो यह जो पिरियड होगा इनके जीवन का लगबग 43 के आसपास का ही पिरियड है या तो हो चुका होगा घाटा या घाटा जाने वाला है या फिर इन्वेस्मेंट होगा दो मैंसे कोई ने कोई एक वस्तू होगी पर यह लाइन इनको ग्रोथ अच्छा देगी और उसके बाद यह लाइन काफी ग्रोथ देगी पर मेंन लाइन में तो इतना दम चीव ऐसा दम है ही नहीं हाँ मैं उपाई भी इनको दे दूँगा पर जो सेकन व्युवसाय इनके चालू होंगे वो इनको अच्छी-खासी ग्रोथ देंगे क्योंकि यह बड़ी-असी साइन इनके आद में यह बनी हुई है बड़ी-असी साइन यहाँ यह बनी हुई है इनको ग्रोथ देगी तो आशा रखता हूं इनके सभी प्रश्णों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाई